हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज का टॉपिक है frequency and time period of alternating quantity. चलिए स्टार्ट करते हैं। Frequency, the number of cycle completed by alternating quantity per second is known as frequency. It is denoted by small f and measured in hertz, known as cycle per second. इसके कहने का मतलब है कि जो हमारी अल्टरनेटिंग QUANTITY होती हैं, जैसे कि अल्टरनेटिंग वोल्टेज एंड करंट, वह जो है एक सेकेंड में ऐसी कितनी साइकिलें कंप्लीट करती हैं, उसे ही फ्रीक्वेंसी यानी हर्ट्स कहा जाता है। देखिए, ये साइकिल जो है हमारी पॉजिटिव से स्टार्ट होते हुए निगेटिव से होते हुए फिर पॉजिटिव होगी, यानी यह एक साइकिल कहलाती है। जैसे कि मान लीजिए हमारी जो अल्टरनेटिंग QUANTITY है वह एक सेकेंड में जो है केवल इस तरह से केवल एक साइकिल कंप्लीट करती है, तो उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, वन हर्ट्स होगी। और यदि वही अल्टरनेटिंग करंट एक सेकेंड में दो साइकिल कंप्लीट करती है तो फ्रीक्वेंसी दो हर्ट्स की होगी। हमारे इंडिया में जो फ्रीक्वेंसी निर्धारित की गई है वो 50 हर्ट्स की होती है, यानी उसके कहने यानी उसका मतलब है कि हमारी जो अल्टरनेटिंग QUANTITY है वो एक सेकेंड में 50 साइकिल जो है पूरी करती हैं। अल्टरनेटिंग QUANTITY का मतलब अल्टरनेटिंग वोल्टेज या फिर अल्टरनेटिंग करंट होता है, यानी जो हमारी अल्टरनेटिंग करंट होती है या अल्टरनेटिंग वोल्टेज होती है वह जो है एक सेकेंड में इस तरह से 50 साइकिलें कंप्लीट करती हैं, तो उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, 50 हर्ट्स होगी। इस वेव फॉर्म में यहाँ पे एक चीज़ देखने लायक है कि हम जो वन साइकिल, जो हमारी जो पहल, पहली साइकिल वन साइकिल है, जो फर्स्ट साइकिल है, इस पूरे को फर्स्ट साइकिल कहा जाता है, उसमें जो है जीरो जो है कितनी बार आ रहा है, देखिए first time, second time, two times आया। तो इसी तरह 50 हर्ट्स की साइ 50 हर्ट्स जब हमारे जो इंडिया की जो निर्धारित फ्रीक्वेंसी है 50 हर्ट्स, तो उसमें जो है 50 हर्ट्स की साइकिल में कितनी बार जीरो आएगा, 100 टाइम्स जीरो आएगा। जैसे मान लीजिए हमने एक बल्ब ले लिया और हमने उससे ELECTRICAL सप्लाई दिया, तो इस वेव फॉर्म में आप देख रहे हैं एक साइकिल जो है दो बार जीरो पर आ रही है, यानी वो बल्ब जो है 100 बार बंद चालू होगा।
जैसे कि आप लोग साइकिल में भी देख सकते हैं। यह तो करंट का वेव फॉर्म है। यहाँ पर एक साइकिल में दो बार ज़ीरो पर आता है, यानी 50 साइकिल में हमारा जो करंट है वो 100 बार ज़ीरो पर आएगा। 50 हर्ट्ज के केस में हमारा करंट जो है 100 बार ज़ीरो के ज़ीरो के पार होगा। देखिए यहाँ पे भी ज़ीरो के पार है, फिर यहाँ पे भी ज़ीरो के पार होगा, यानी जिससे हमारा एक सेकेंड में जो करंट है वो जो है सौ बार बंद चालू बंद चालू होगा। बट वह इतनी तेज़ी से होता है हम उसे देख नहीं सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मेरा पेन है, इस पे ये इस पे कुछ लिखा हुआ है, ये देखिए हम इसको रोटेट करेंगे तो रोटेट करते हुए ये फिर से लिखा हुआ आ जाता है। तो इसी इसको ही कहते हैं साइकिल। यानी ये अब जैसे कि ये एक सेकेंड में हम इसको कितनी बार रोटेट करेंगे कि ये, ये जो है ऊपर जो है ये कितनी बार आता है, ऐसा ही समझिए, इसको ही फ्रिक्वेंसी यानी साइकिल कहते हैं। आशा करता हूँ आप सभी को फ्रिक्वेंसी समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं time period. The time taken by an alternating quantity to complete its one cycle is known as time period. इसको कैपिटल टी सेकेंड से डिनोट करते हैं। यानी इसके कहने का मतलब है कि हमारा जो ALTERNATING QUANTITY का ये जो आप वेव फॉर्म देख रहे हैं, इसको पूरा एक साइकिल पूरा होने में जितना समय लगता है, इसको इसी को ही हम टाइम पीरियड कहते हैं। और हम ये जानते हैं कि टाइम पीरियड और फ्रिक्वेंसी एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। यानी जैसे कि मान लीजिए कि हमारी जो फ्रिक्वेंसी है वह वन हर्ट्ज़ की है, तो हम बताए थे कि एक सेकेंड में जितना घूमेगा उसे ही हम फ्रिक्वेंसी कहेंगे। तो मान लीजिए कि ये जैसे कि मान लीजिए कि ये एक सेकेंड में ये एक पूरा ये एक पूरा साइकिल घूमा, तो इसकी जो टाइम पीरियड आएगी वो एक सेकेंड आएगी। और हमारे इंडिया में जो फ्रिक्वेंसी निर्धारित की गई है वो 50 हर्ट्स है, यानी टाइम जो होता है फ्रिक्वेंसी का रेसिप्रोकल होता है। हम फ्रिक्वेंसी की जगह हम 50 हर्ट्स को रखेंगे, जो हमारा टाइम निकल के आएगा 0.02 सेकेंड या फिर 20 मिली सेकेंड। ये टाइम जो है एक साइकिल का आया है कि एक साइकिल जो है पूरा होने में कितना समय लग रहा है। आशा करता हूँ आप सभी को टाइम पीरियड अवश्य समझ में आया होगा। अगर आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो इसे वीडियो को एंड चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें and press the bell icon to get new notification of my video. And thank you and happy new year to all of you in advance.